Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. IIT क्या है? What is IIT? अगर आप एक student है, then video आपके लिए, आपके career के लिए helpful हो सकता है. जब हम 10th या 11th class में होते हैं, तो अपने career से related, जिस भी field में हम जाना चाहते हैं, उस field से related searching करते हैं और करनी भी चाहिए, क्योंकि अभी आपके पास काफी time होता है 10th, 11th class में. जैसे आप 12th में होते हैं या 12th pass out का अगर आप बेट कर रहे हैं, direct आपको decision लेना या किसी भी field में जब आप जाना चाहते हैं, तो उसके बारे में आपको information भी होनी चाहिए, जानकारी लेनी चाहिए, तब आपके पास इतना time नहीं होता है कि आप 12th class में हो या after 12th आप decision ज इस field में जाना चाहते हैं, उससे related searching आप कीजिए, ताकि आप अपना एक बहतर career आप आगे बना सकें, अब ये जो वीडियो है, इसमें हम IIT के बारे में जानेंगे, आप सभी ने IIT का नाम तो सुना होगा, और अगर नहीं सुना हैं, तो आपको इस वीडियो से IIT के बारे म सारी जानकारी मिल जाएगी, तो वीडियो को end तक जरूर देखेगा, अगर आपने भी इस field में जाने का सोचा और IIT के बारे में आपको information चाहिए, क्योंकि जिस भी field में हम चला चाहते हैं, अगर उसके हमको information जानकारी हमारे पास होना चाहिए, उसके बारे में, तो ये एक अच्छी बात है और आपके लिए इसके काफी help मिलती है, सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, IIT क्या है, IIT का full form होता है Indian Institute of Technology, हिंदी में भारतिय तक्निकी संस्थान कहा जाता है, IIT एक autonomous संस्था है, autonomous means जिसमें खुद के board of director होते हैं, इनके सारे courses या नियम खुद IIT सं भरत सरकार दोरा इस्थापित किया गया राश्ट्य महत के संस्थान हैं, भारत का पहला IIT College 1950 बन में खडगपुर में इस्थापित किया गया था इसके बाद अब हम बात करेंगे कि भारत में टोटल कितने भारतिये तक्निकी संस्थान या IIT कॉलिजिस हैं तो 23 भारतिये तक्निकी संस्थान है पूरे भारत में जिसमें IIT खड़कपूर, IIT मुंबय, IIT कानपूर, मद्रास, तहली, गौहाटी, रोर्की, टोपड, भुवनेश्वर, गांधी नगर, हैदराबाद, जोदपूर, पटना, मंडी, इंदोर, IIT बारानसी, IIT पलककर, और भारति, धनबाद, IIT भिलाई, IIT गौह, जमू, एंद धारबाड, ये 23 IIT colleges हैं पूरे भारत में, इसके बाद अगर हम बात करें eligibility की, अगर आप IIT colleges में admission चाहते हैं, तो क्या eligibility रहती हैं, IIT में अगर आप admission चाहते हैं, तो कम से कम आपका 12th pass होना जरूरी है, physics, chemistry and mathematics से, अग आप इसमें admission ले सकते हैं, क्योंकि जो IIT colleges हैं, इसमें undergraduate programs, masters and doctor programs रहते हैं, जिनमें की आप admission ले सकते हैं, जिस भी course को आप IIT colleges हैं, उनसे करना चाहते हैं, अब हम जानेंगे, अगर IIT colleges में आप admission चाहते हैं, तो क्या process रहती हैं, कैसे आप इसमें admission ले सकते हैं, IIT colleges में admission के लिए आपको entrance exam देना होगा entrance exam रहता है जो all over India में 23 IIT colleges है जिन में आपको admission मिल जाता है अगर आप इसको clear करते हैं entrance exam आपके two studies में रहेंगे first का JEE mens and JEE mens जब आप clear कर लेते हैं then आपको JEE advanced test आपको देना होता है next अब हम बात करते हैं duration की तो इसमें आपका जो duration रहता है IIT colleges में जैसे कि मैंने बताया इसमें bachelor courses रहते हैं integrated courses भी है undergraduate courses integrated courses master degrees आप लेते हैं तो उसके accordingly यहाँ पर आप देख रहे हैं B.Tech अगर आप करते हैं तो bachelor degree आपकी four year में complete होती है integrated course अगर आप करते हैं B.Tech plus M.Tech then five year और only अगर आप M.Tech करते हैं after graduation then इसमें आपको two year duration रहता है आपके यह courses complete हो जाते हैं fees अगर आप देखेंगे तो हर साल वैसे यहाँ पर मैं आपको approximate बता रही हूं almost आपके इतनी fees per annum एक साल की आपको लग सकती है लेकिन फिर भी जिस भी साल में आप admission चाहते हैं आप test देते हैं तो हर साल IIT की जो off-sell site है वहाँ पर fee structure दे दिया जाता है mention किया जाता है तो वहाँ से आप check कर सकते हैं फिर भी एक अगर हम मोटो मोटो तोर पर देखें तो दो लाग से धाई लाग पर एयर का आपका यहाँ पर खर्चा आ सकता है बी-tech जो courses हैं अगर आप करते हैं bachelor courses के लिए तो फिर भी मैं कहूंगी fees के लिए आप हर साल इस पे structure जो fee structure है वो upload किया जाता है तो आप जिस साल भी admission लेते हैं उस साल आप इसका IIT की जो off-sell site है वहाँ पर इसका fee structure चेक कर सकते हैं ओके friends, so I hope आपको वीडियो पसंद आयो होगा IIT के बारे में जो information ने आपको दिये और अगर आप चाह रहे हैं IIT college में admission या इसे के courses हैं उसमें admission या courses करना तो अगर आपको ये इस वीडियो से help मिली है थोड़ी बहुत भी आपके career option को choose करने में तो वीडियो को like जरूर कीजेगा Thank you